Hello friends, welcome back to my channel. आज हम ये viral bread toast recipe share कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने दो ब्रेड लिए हैं, आप वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने आटा ब्रेड लिया है, उन पे घी लगाकर एक पैन में हम इसको सेक लेंगे हल्का सा दोनों तरफ गोल्डन ब्राउन होने तक। फिर यहाँ पे मैं इसके चारों साइड पर यहाँ पे नॉर्मल मिल्क डालूँगी। ये मैंने फीका ही लिया है, चीनी नहीं है। आप चाहें तो चीनी ऐड कर सकते हैं या आप ऊपर से भी इसमें चीनी स्टेज पे डाल सकते हैं। थोड़ा सा मीडियम फ्लेम रखकर हमें एक मिनट ही लगेगा लगभग, और ये दूध खप जाएगा पूरा का पूरा, ब्रेड सोख लेगा। और थोड़ा सा दूध हम ब्रेड के ऊपर भी डालेंगे कुछ इस तरीके से। इसके कॉर्नर्स पे डालें, चाहे आप इसके कॉर्नर्स कट कर सकते हैं या एज it is use कर सकते हैं। मैंने एज it is use किया है। फिर यहाँ पे हम स्वीट्स के लिए यहाँ पे हम हनी ऐड करेंगे। आप कोई भी ब्रांड का हनी ले सकते हैं। और यहाँ पे हनी डालकर इसको गर्मा गर्म सर्व करें, या आपको जब खाने का हो तो तभी आप हनी ऐड करें और इसको गर्मा गर्म ही सर्व करें। ये बहुत टेस्टी लगता है। और यहाँ पे मैंने ये हनी वाला ब्रेड एक रेसिपी शेयर करी है। दूसरा यहाँ पे हम एक चॉकलेट फ्लेवर से भी हम सब रेसिपी शेयर करूँगी मैं यहाँ पे। आ, इसको आप गर्मा गर्म खाएं और इन्जॉय करें, बच्चों को खिलाएं। ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, subscribe करें और मेरे चैनल को सपोर्ट कर दीजिए। यहाँ पे मैंने चॉकलेट फ्लेवर के लिए दूसरा ब्रेड लिया है और इसको अच्छे से सेक लेंगे। दोनों एक साथ नहीं सेकना, हमने यहाँ पे क्या ऐड करनी है चॉकलेट, तो हम यहाँ पे एक ब्रेड पे नीचे की साइड पे ब्रेड के हम घी लगाएंगे और ब्रेड रखेंगे। उस पर मैंने चॉकलेट को थोड़ा सा ग्रेट कर लिया है और थोड़ा सा मोटा मोटा स्लाइस में कट किया है नाइफ से। फिर यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और चॉकलेटी करने के लिए इसमें हार्शीज सिरप डाला है चॉकलेट वाला। फिर यहाँ पे हम एक साइड प्लेन कर कर दूसरी साइड घी लगाकर इसको सेक लेंगे अच्छे से। अच्छे से सेकने के बाद फिर वैसे ही हमने थोड़ा सा दूध चारों साइड पे डालना है। इसको हम मीडियम फ्लेम पे ही सेकें और यहाँ पे दूध थोड़ा थोड़ा डालकर हम इसको अच्छे से खपने के लिए देंगे, इसको टाइम देंगे ब्रेड को सिकने के लिए। यहाँ पे इसके चारों कॉर्नर की साइड भी हम दूध डाल देंगे। और फ्रेंड्स ये इतनी viral है तो इस वीडियो को भी प्लीज़ viral कर दीजिए। प्लीज़ मेरे चैनल को भी सपोर्ट कर दीजिए फ्रेंड्स। और कमेंट करके ज़रूर बताएं ये जो एक हनी फ्लेवर का और एक चॉकलेट फ्लेवर का आपको ये viral toast bread recipe कैसी लगी। अब यहाँ पर हमारा ये ब्रेड सीख गया है, गैस फ्लेम बंद करेंगे। फिर यहाँ पर हम थोड़ा सा इसके लिए चॉकलेट टॉपिंग करेंगे।
यहाँ पे मैंने थोड़ी सी चॉकलेट डालनी है, थोड़ी सी जो कट करके रखी है हमने चॉकलेट वो ऐड करेंगे और थोड़ा सा कुछ इस तरीके से हम सिरप डाल देंगे, चॉकलेट सिरप या मेल्टेड चॉकलेट भी डाल सकते हैं, कुछ भी ऐसा डिज़ाइन सा बना दें। मैंने तो ऐसी रफली बनाया है। और यहाँ पे जो चॉकलेट है हमने घिस के रखा हुआ है वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको गर्मा गर्म सर्व करें, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। Thanks for watching friends, bye bye.